नवस्कार दोस्तों मैं जैसिंग आपका स्वागत करता हूं ससी मेकर के यूटूब चैनल में दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं most important 35 questions के बारे में देखिए दोस्तों 35 questions बहुत important question है जो one day exam में बार-बार पूछे जा रहे हैं पिछले साल के जितने भी पेपर होते हैं 70-60% repeat question करते हैं तो इसलिए मैं step की वीडियो बना रहा हूं आपको आगे और भी इसे दो-चार वीडियो मिलेंगे क्योंकि मैं इसमें चाहरा हूं 1500-2000 question की वीडियो बना दू ताकि आपके लिए कोई भी question GS की वज़े से आपका कोई भी question छूटे ना उसमें सारे question आपके आ जाएंगे तो आएए हम most important 35 question का पहला question देखते हैं क्या है देखिए दोस्तों पहला question किस राज में सबसे पहले प्रवेश करता है तो इसका answer हो जाएगा आपका केरल में कई बारे भी question पूछा जा चुका है जो यहाँ पर question मिलेंगे पूछे जगए ही question है बार-बार देखिए दूसरा question आपका कह रहा है दूर दर्शन से रंगीन परसानल कब आरम हुआ दूर 1982 B में ठीक है 1982 B से दूर दसर पे रंगीन परसानल स्टाट हो गया ठीक है next question देखिए 202 जीव कोस्त द्वारा प्रतीक के रूप में किस पसु को लिया गया है किस पसु को लिया गया है तो पसु है पांडा पांडा आप देखे होंगे ठीक है next question देखिए 200 के सबसे बड़े computer network का नाम क्या है तो 200 के सबसे बड़े computer network का नाम internet है most important question है internet जो आप use करते हैं ठीक है next question most important question देखिए email के जन्मदाता कोन है email के जन्मदाता कई बार question आज शुका है तो email के जन्मदाता आपके Ray Tomlinson है यह Ray Tomlinson नाम याद रखिएगा email के जन्मदाता है next question एक और question देख यह Worldwide web www ठीक है कि अब इस कारक कौन है तो टीमबर्नल्स ली यह विक एपर में आपके आचुका है टीमबर्नल्स ली www के अब इस कारक है ठीक है और एक और question next question यह भी most important question है देखिए स्टीटीपी का पूर्ण रूप क्या है यानि कि STTP का full farm क्या होता है ठीक है ये भी पेपर में कई बारा है तो इसका full farm होता है hypertext transfer protocol ठीक है इसे भी आप याद रखेंगे ये भी आपका important question है ठीक है next question देखिए DP का कुमारी का संबंध किस खेल से है तो इसका answer आपका हो जाए जागा तीरंदाजी तीरंदाजी से DP का कुमारी का संबंध है तीरंदाजी खेल से ठीक है और एक और question next question देखिए भारत में currency note पर उसका मुल कितनी भासाओं में लिखा होता है उसका जो मुल होता है जैसे 10 रुपए का note होता है 10 रुपए कैसे कितने भासाओं में लिखा रहता है तो इसका answer हो जाएगा 17 भासाओं में ठीक है ये भी कई बर लोग भी पूछ देते हैं paper में भी आया हुआ question है ठीक है next question देखिए फ्रांस की क्रामती कब हुई थी तो इसका answer हो जाएगा 1789 भी में ठीक है 1789 भी में एक और next question ये भी most important question कैई बर paper में आ रहा है दुनिया के मजदूर एक हो का नारा किस ने दिया तो answer हो जाएगा काल मार्क्स ने ठीक है दोस्तों इसे याद रखेंगे काल मार्क्स ने क्या नारा दिया था दुनिया के मजदूर एक हो देखिए दोस्तों कुछ और important question को देख लेते हैं आपका यहां तक हो गया काल मार्क्स आईए और हाई यहां से आपका देखिए समानता समता और बंदुत का नारा किस क्रांती की देन है तो फ्रांस की राज क्रांती ये भी paper में आया हुआ है ठीक है एक और most important question Asia का Nobel पुरसकार किसे कहा जाता है Asia का Nobel पुरसकार आएगा तो किसे कहा जाता है तो Max यह से पुरसकार को Max जजब कहा जाता है एक नोबल पुरसकार एक और question last next question देखिए दोस्तों सरवाधिक ओजोन छहिकारी गैस क्यों सी है इसे भी याद रखेंगे ये भी आपका पेपर में कई वर पूछा जा चुका है नेक्स्ट कोस्टन एक और देखिए CPU का पूरा नाम क्या है CPU का फूल फार्म पूछना है ठीक है जो कम्प्यूटर में होता है ठीक है तुसे कहते हैं Central Processing Unit कहते हैं नेक्स्ट कोस्टन देखिए सौर मंडल में गरहों की संख्या कितनी है तो गरहों की संख्या कितनी है आठ है ये भी याद रखेंगे दोस्तों ठीक है पेपर में भी पूछा जा चुका है एक और कोस्टन जब चंद्रमा शूर्य और पृत्वी के बीच आता है तब कौन शीं गरहन लगता है ठीक है logistics मा भीच में आ जाएगा तो शूर्य हां हो जाएगा जर्छ Meine नेक्सट कोस्चन देखिए जल का सुधतम रूप कौन सा होता है तो बर्सा का जल सबसे सुधमाना जाता है ठीक है उता भी है ठीक है नेक्सट कोस्चन देखिए भारत में किस परकार की विद्धूत का सरबाधिक उत्पादन होता है most important question है कई भाई आया है ताप बिद्दुद का लोग मार देते हैं जल बिद्दुद का जल बिद्दुद आता है लेकिन नहीं ताप बिद्दुद का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है नेक्स्ट कोस्टन देखिए रेडियू तरंगे वाई मंडल की किस सता में किस सता से परिवर्तित होती है रेडियू तरंगे जो होती है तो यह होती है आयन मंडल से ठीक है इसे भी याद रखेंगे यह भी कई बार आया है हवाई चहाज वाई मंडल की किस परत में उड़ते ह कि और मंडल की धरातल से अधिकतामुचाई कितनी होती है तो, इसका किने पूपन। 18 किलो मिटर्टरों , एक पूपनृट्थ स्टो म्नॉटारों देखते हैं , तो एक पूपनौिटर संतु है , retreat , मगें से आप FREक्ला पूपन। आतो में समझादेता हूं , है यहां पर भारत में दक्षिर पाषि मान्सून किस महें नह stressing रहता है तो द्जीड पाषिशी मान्सून जून से सितम्बर संपर सटी बचल और एक और देखिए नेक्ट कोष्चन प्राथिन समगें ऐस्थापना किसने की तो प्राथिन समाज संगठन की अस्थापना किसने की तो mother tracer याद रखेंगे मिजनरी आप charity कहां है तो कोलकता में है संगठन की अस्थापना किसने की थी mother tracer ने की थी एक और नेक्स्ट कोस्टन यह भी बहुत most important question lady with the lamp के नाम से परसिद्ध है कौन परसिद्ध है ठीक है तो Florence nightingale कई बार paper में आ चुका है lady with the lamp तो Florence nightingale इस नाम से परसिद्ध है ठीक है next question देखिए कौन सी gas जलने में सहायक होती है oxygen most important question यह आता है कौन सी gas जलने में सहायक होती है oxygen के साथ ही कोई gas रहेगी तब ही जलेगी ठीक है तो oxygen सहायक होती है बिना oxygen के आग नहीं लग सकता ठीक है next question देखिए वाई मंडल का कितना भाग 29 किलोमीटर उचाई तक पाया जाता है तो 97% यानि कि 97% भाग 97% वाई मंडल का भाग 29 किलोमीटर उचाई तक पाया जाता है ठीक है इसे भी आप याद रखेंगे next question देखिए अठारो सो संतावन की क्रांती का ततकाली कारण क्या था ततकाली कारण वही था देखिए क्या था चर्भी युक्त कार्तूस का सेना में प्रयोग यानि कि जो धाका में मुस्लिमी केस अपना किसने की तो आगा खा और सलीम उल्ला खाने ठीक है दोस्तों ये भी याद रखेंगे और next question ये भी most important question भारत में डांग टिकट पहली बार कप चली 1854 में याद रखेंगे दोस्तों बारत में डांग टिकट पहली बार कप चली तो 1854 में एक और question देखिए बंगाल बिहार और उडिसा में अस्थाई बंदोबस्त किसने लागू किया ठीक है तो 1793 में लाड का 49 ने किया था दोस्तों ये भी याद रखेंगे 1793 में लाड का 49 ने किया था आईए कुछ और question दोस्तों ये रहा आपका यहां से देखिए यहां पे हो गय पानीपत की पली लडाई कब लड़ी गई थी तो 1526 में किसके बीच लड़ी गई थी तो बाबर और इब्राहेम लोदी के बीच दोस्तों next question देखिए किस मुगल बात्सा की मृत्त दिल्ली के पुस्तकाले में सीन्धियों से गिरकर हुई तो उसके आंसर हो जाएगा हुमा अकबर ने फतेपूर सिकरी में बुलन दरवाजा बनवाया ठीक है गुजरात बीजय के दोराम ठीक है और next question देखिए यह भी most important question दोस्तों है भूर आजस्व की 10 साला पदती किसने लागू की कई बार पेपर में आ चुका है इसे आप याद रखेंगे तो किसने लागू की अकबर ने लागू की यह भी most important question है दोस्तों आप इसे याद रखेंगे दोस्तों अगर जो आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे like कीजिए share कीजिए और दोस्तों आप अगर जो किसी भी competition exam की तैयरी करते हैं तो इस चैनल को जरू subscribe कीजिए क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में